इस सब्जेक्ट्स पे वीडियो बनाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नमस्कार प्रियजनों, आप देख रहे हैं cuet Pathshala, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग थोड़ा ट्रेंड से हटके वीडियो बना रहे हैं और आप देख रहे होंगे कि मेरे चैनल पे जनरली आपको ऐसे ही वीडियो मिल रहे होंगे जो कि जेन्युइन बनने चाहिए, जो ग्राउंड लेवल पे बातें करता है। कोई भी भड़काऊ थंबनेल लगा के वीडियोज में नहीं देता। कई बार तो मेरे वीडियोज विदाउट थंबनेल होते हैं और जिस विषय पे हम मैं बात करता हूं उस विषय पे बहुत ही स्थिरता से बात करता हूं और जो भी पॉइंट डिस्कस करता हूं वो एक्सपीरियंस बेसिस पे आप तक पहुंचाई जाती है और कहीं ना कहीं उसके जो डेटा होते हैं, जो फैक्ट्स होते हैं, वो वेल प्रूव्ड होते हैं। आज का जो विषय है वो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि बहुत पहले बात हो जानी चाहिए, लेकिन जब हमारे देश में न्यू एजुकेशन पॉलिसी को ही आने में कई साल लग गए, 30-40 साल लग गए, तो भाई इस टॉपिक को आने में अगर आज के डेट से भी 20 साल लेट हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि भविष्य तो हम लोगों का खराब हो रहा है। सो प्लीज इस वीडियो को लास्ट तक देखें, बस देख लो, लास्ट में तय करना कि इस वीडियो को देखना चाहिए था कि नहीं देखना चाहिए था। आपके पास कमेंट बॉक्स है, जो समझ में आए लिख के चले जाना। मैं आपको जैसा पहले ही बताया कि मेरे वीडियो जो है जरूरी नहीं है मिलियंस ऑफ व्यूज में हो, लेकिन जो क्वालिटीज है उसको मैं व्यूज में काउंट भी नहीं करता। आज मैं आपकी आंखें खोलने वाला हूं और मैं आपको बताने वाला हूं कि आने वाला समय जो है वो किस टाइप के कोर्स की डिमांड कर रहा है और जनरली हमारी एजुकेशन सिस्टम जो है वो किस टाइप के कोर्स को ऑफर किए जा रही है, किए जा रही है। आज का टॉपिक है कि हमें BA kyo Nhi krna chahiye। तो बेसिकली हम लोग बात करते हैं कि बीए अब तक करते आ क्यों रहे थे और किन लोगों को करना पड़ रहा था। ध्यान देना, करना पड़ रहा था, ठीक है। आइए सबसे पहले इस पे बात करें। इस पूरे पॉइंट्स को समझने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, प्लीज आप अपने एक दोस्त की मदद करें। जो दोस्त परेशान है, दर्द में है, पीड़ा में है, आप उसकी मदद करें। आप इस वीडियो का लिंक उसको पहुंचाएं। अगर आपका दोस्त दुश्मन है तो आप उसे जरूर पहुंचाएं, और आपका दोस्त है तब तो उसके घर तक ले जाके दे कर आए। रीजन ये है कि उसको पता चलना चाहिए कि बेटा किस बारे में सोच रहे हो। और बेसिकली अच्छा, एक वाकया याद आ गया, मेरा एक दोस्त है, वो बेसिकली बीएचयू से बीए कर रहा है। मेरा दोस्त है तो मैं खुद बीए कर रहा था तो वो भी बीए कर रहा होगा। एक दिन उसके पिताजी एक फॉर्म का लिंक भेजते हैं कि बेटा इसको भरो, एग्जाम दो और जल्दी से जॉब ले लो।
और वो जब लिंक ओपन करता है तो बेसिकली वो जो था वो एक स्पेस एजेंसी से रिलेटेड फॉर्म था। बेटा कर रहा है बीए और फॉर्म का लिंक भेज रहे हैं पिताजी बीटेक का। <laughs> तो ये बहुत हंसे थे हम लोग और बेसिकली उस वाक्य को रिकॉर्ड करके फादर्स डे पे मैंने लगाया भी था। बहरहाल आज का जो टॉपिक है वो कहीं ना कहीं सीरियस है और इंटरेस्टिंग भी है। सबसे पहला पॉइंट जो मैं यहां पे लिख रखा हूं वो है इस कोर्स की उपलब्धता। मींस आसानी से ये कोर्स हमारे देश के कोने-कोने में किसी भी सरकारी गैर सरकारी विश्वविद्यालयों में अवेलेबल है। क्यों अवेलेबल है? रीजन ये है कि हमारा देश जो है वो बहुत बाद में टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट करते आया। स्टार्टिंग में जनरली हम लोग एक दार्शनिक और आध्यात्मिक दुनिया वाले देश के हिस्से में से आते हैं। हमारे यहाँ ह्यूमैनिटीज और आर्ट्स विषयों पे बात करने वाले शिक्षक उपलब्ध थे और वो विषय भी उपलब्ध थे। जनरली आर्ट्स में it means कि बीए में जो सब्जेक्ट्स आते हैं वो हमारे देश में आसानी से उपलब्ध उपलब्ध थे। तो ऐसे में हमारे देश को किसी भी एक तरह से जो एजुकेशन लिटरेसी है उसको इंप्रूव करने के लिए इस कोर्स को आसानी से लॉन्च किया जा सकता था। इन्होंने बीए को लॉन्च कर दिया। अब बीए धीरे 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 हमारे बियॉन्ड द माइंड में, साइकोलॉजी कहता है कि हमारे माइंड में आपने सोचा नहीं है लेकिन आपने आपके माइंड में डाल दिया गया कि बीए कर लो, बीए कर लो। फाइनली ये वहीं से मैसेज आता है कि बीए का माइंड में बैठने लगा। और ये क्यों आया? क्योंकि ये आसानी से उपलब्ध था। पहला पॉइंट, हर चीज पर डिस्कस करूंगा लेकिन पहले पॉइंट्स को समझ लेते हैं। दूसरा है लो फी। जनरली देखा गया है कि बीए की जो फीस होती है as compare to other courses बहुत ही कम होती है, क्योंकि ये प्रैक्टिकल कोर्स नहीं है, ये थ्योरेटिकल कोर्स है। जनरली आप जब बीटेक करते हो या नीट करते हो या फिर आप और भी जो प्रैक्टिकल कोर्सेज हैं, चाहे आप डिजाइनिंग से रिलेटेड कोई कोर्स करते हो, हॉस्पिटैलिटी रिलेटेड कोई कोर्स करते हो, तो वो एक प्रैक्टिकल कोर्स है, उसमें इंस्ट्रूमेंट चाहिए, आपको लैब चाहिए। वो एक प्रैक्टिकल कोर्स है जिसकी वजह से उसकी फीस बहुत हाई होती है और उसका जो नॉलेज देने वाले लोग होते हैं वो पढ़ाई करके बहुत दूर से आते हैं, तो वो कहीं ना कहीं महंगा बना देते हैं। उतना कॉमर्शलाइज नहीं करना चाहिए किसी भी कोर्स को, लेकिन कहीं ना कहीं वो रेयर होने की वजह से उसको महंगा कर दिया जाता है। और ये लो फी जो है इस बीए कोर्स को कहीं ना कहीं करने पे मजबूर कर रहा है, कहीं ना कहीं, ठीक है, आप साइकोलॉजी को समझो तो लो फी भी इसका एक कारण है, मतलब कम पैसा में मिल जाता है। तीसरा है जॉब ऑप्शंस। बीए करके हमारे देश में लगभग 60% जॉब को किया जा सकता है, लेकिन ये कब तक किया जा सकता था इस पे बात करना बेहद जरूरी है। ध्यान देना, बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं, आप स्किप करो ही मत, सोचो बस ध्यान से। जॉब ऑप्शंस, जैसे कि हमारे देश में जो स्टेट जॉब्स होते हैं या सेंट्रल लेवल के जो भी गवर्नमेंट जॉब्स होते हैं उसमें ऑफर किया जाता है सिलेबस। और जो सिलेबस होता है वो जनरली रिकमेंडेड होता है जीके, जीएस, करंट अफेयर्स और mental ability means aptitude section, जो कि कहीं ना कहीं इस पर्टिकुलर बीए Course में आराम से अवेलेबल है। और जो ऑफर किए जा रहे हैं जॉब हमें, उनका जो एलिजिबिलिटी है वो है क्या, ग्रेजुएशन, बस ग्रेजुएशन, उसमें कहीं मेंशन नहीं है। पर्टिकुलर मैं बात कर रहा हूं जो टॉप गवर्नमेंट जॉब्स हैं लगभग, वहां पे बस आपको ग्रेजुएट होना जरूरी है। जरूरी नहीं है कि आप प्लास्टिक बनाने के बारे में जानते हो कि नहीं, आप स्पेस बनाने के बारे में जानते हो कि नहीं, आपको एरोप्लेन के बारे में पता है कि नहीं, मतलब टेक्नोलॉजी से कोई लेना देना नहीं है। और बेसिकली कॉमर्स के जो कोर्सेज हैं उससे भी लेना देना नहीं है, चाहे लॉ के जो कोर्सेज हैं उससे भी लेना देना नहीं है। तो कहीं ना कहीं क्या हो गया, जॉब ऑप्शंस, ये एक वर्सेटाइल Course है, इसको करने के बाद आप लगभग कोर्सेज कर सकते हो। और उतना ही नहीं, आप टीचर भी बन सकते हो, आप गवर्नमेंट जॉब भी कर सकते हो, प्राइवेट सेक्टर में भी जा सकते हो। सबसे बड़ी बात, आप रोड के किनारे गोलगप्पे का ठेला लगा सकते हो, कहीं भी अपने गांव के किसी भी कॉर्नर पे बैठ के चाय बेच सकते हो, रिक्शा चला सकते हो, कोई भी देश का काम कर सकते हो, क्या करके, बीए करके। ये सबसे बड़ी अपॉर्चुनिटी है इस Course का। फोर्थ नंबर है यूपीएससी, जो एक सबसे भ्रमित बात है वो यही है कि इस Course में एक भ्रम है कि आप इस Course को करते हो तो यूपीएससी निकल जाएगा। ये ट्रेंड बहुत पहले हो रहा था, क्योंकि सिनेरियो समझो आप, जैसे कि यूपीएससी अपना एक सिलेबस दिया, अब वो सिलेबस कहीं ना कहीं इंस्पायर्ड है ह्यूमैनिटीज बैकग्राउंड से, जैसे कि ऑप्शनल, जैसे कि उसमें जो भी आपके स्टार्टिंग के आपके G S one, G S two, three, four, ये सब जो पेपर्स होते हैं, ये ह्यूमैनिटीज के लिए राइटिंग, क्योंकि आर्ट्स बच्चा लिखना जानता है, वो टॉपिक्स पे कहीं ना कहीं पढ़ा हुआ है, डिजास्टर मैनेजमेंट पे पढ़ा हुआ है, कहीं ना कहीं वो एनवायरनमेंट पे पढ़ा हुआ है, तो उसको क्या लगता है कि ये चीजें वो कर सकता है, माइंड में आ गया कर सकता है। और दूसरी चीज वो एग्जैक्टली कुछ परसेंट तक फॉलो भी हो रही हैं। तो ये बहुत पहले ट्रेडिशन में था कि हाँ यूपीएससी निकलता था, लेकिन अब यूपीएससी हर एक चीजों को क्या कर रहा है, अडॉप्ट कर रहा है, वो अब डायनामिक हो चुका है, वर्सटाइल हो चुका है। तो ऐसे में आपको ये भ्रम निकालना पड़ेगा कि बीए करने वाले ही सबसे ज्यादा यूपीएससी निकालते हैं। अभी का डेटा तो बता दूंगा तो आपको बीए करना ही नहीं चाहोगे। बेसिकली इस वीडियो को मैं इतना भी ओरिएंटेड नहीं कर, हेट नहीं करना चाह रहा हूं कि आपको लगे कि बीए करना ही बेकार है, क्योंकि बीए करना भी सही है, मैं बताऊंगा कितने परसेंट लोगों के लिए सही है। पांचवा लिखा हुआ है ओनली फॉर डिग्री। प्लीज यहां से वीडियो अपने गार्जियन को दिखाइए, मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूं, प्लीज यहां से वीडियो अपने गार्जियन को दिखाइए। अभी नहीं दिखाना होगा तो आप इस सेकंड को मेंशन कर दो। और मैं इतना ही नहीं, मैं चैलेंज कर रहा हूं, मैं गलत बोलूंगा तो आप इस वीडियो को डिसलाइक मारना और चैनल को अनसब्सक्राइब कर देना।
और सही बोल रहा हूं तो प्लीज आप इस चैनल को आज क्या सब्सक्राइब करोगे और इस वीडियो को लाइक भी करोगे और कमेंट करके बताओगे कि बात सच है कि नहीं है। पॉइंट ये है, हमारे देश में जनरली लड़कियों के साथ क्या किया जाता है कि बस उन्हें इसलिए पढ़ाया जाता है कि लड़का पक्ष वाला जब जाए तो वो ये कह सकें कि हमारी लड़की पढ़ी लिखी है। पढ़ी लिखी का सेंस ये है कि बस वो एक स्केल है, एक पैमाना बनाया गया है जिसको फुलफिल कर रही है। क्या? बारहवीं। लेकिन धीरे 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 मॉडर्न हो रहा है हमारा सोसाइटी। बस बारहवीं करी आपकी बेटी, अब बदला रूप क्या है, हमारी बेटी ना ग्रेजुएट है। अब अपने आप में ज्यादा एजुकेटेड सोसाइटी नजर आने लगी कि हमारी बेटी एजुकेटेड है। और एजुकेशन किस बेसिस पे दिया गया? बस बीए लेवल पे, जस्ट फॉर डिग्री। ये रियलिटी हमारे सोसाइटी की सबसे बड़ी प्रताड़ना, जो इसमें सबसे बड़ा एक क्रूएल फेस है हमारे सोसाइटी का, वो है गर्ल्स के लिए यही वाला कि उनको बस एक डिग्री के तौर पे पढ़ाया जाता है इस कोर्स को। ये सबसे ज्यादा है रूरल एरिया में और देश के विभिन्न हिस्सों में। सो, मेरा कहने का मतलब यह है कि इस डिग्री का एक अभिशाप है, एक सबसे ब्लैक साइड है, सबसे अंधेरे वाला जो हिस्सा है वो ये है कि इस कोर्स को एज अ डिग्री ट्रीट किया जाता है और वो सबसे ज्यादा गर्ल्स के लिए किया जाता है, वो भी एक मैरिज सर्टिफिकेट के तौर पे। ये रियलिटी है, आप इसको एक्सेप्ट कर लीजिए और आप इस वीडियो को अपने गार्जियन को दिखाइएगा कि अपनी लड़कियों को जितना आगे आने दें, आप देख लेना कि अभी और ज्यादा लड़कियां अच्छा करेंगे जैसा आज कर रही हैं। और लड़के प्लीज आप, आपके लिए स्पेशल वीडियो मैं लाऊंगा, बेसिकली लाऊंगा जरूर, लड़का लोग के लिए जरूर लाऊंगा, क्योंकि ऐसा नहीं है कि मैं हर बस गर्ल्स पे बात करूंगा, मैं उन पे ही बात करूंगा। एक दिन मेरे को कमेंट मिला कि आप जनरली जो पिक्स पोस्ट करते हैं, जो लोग मुझे मिल जाते हैं as a like fan type के, तो थैंक यू सो मच, तो उसमें लड़कियों के मैं पोस्ट ज्यादा करता हूं अपने इंस्टा आईडी या कहीं पे। ऐसा नहीं है, लड़का लोग से जब मैं मिलता हूं तो उसमें थोड़ा ज्यादा ओपन टॉकिंग होती है, मैं जहां तक समझता हूं, तो उसमें भी सेल्फी लेते हैं, कभी कभी मिलता है, कभी कभी मुझे मिलता नहीं। लड़कियों के पोस्ट मुझे कभी कभी मिल जाते हैं तो मैं पोस्ट कर देता हूँ, बट uh, मैंने उनसे बोला था कि नेक्स्ट टाइम से मैं लड़कों के भी पोस्ट डालूंगा, ठीक है। सो सॉरी प्लीज, ऐसा नहीं सोचना है। अब मैं एक पॉइंट जो बोल रहा था वहां पे कि जो जॉब वाला है, जॉब ऑप्शन, उसमें गवर्नमेंट जॉब के ऑप्शंस बहुत ज्यादा हैं, लेकिन प्राइवेट जॉब्स के भी ऑप्शन बहुत ज्यादा हैं। अब बात आ जाती है यूपीएससी के सिलेक्शन परसेंट का। जनरली ये वन परसेंट से भी बिलो है। हमारे यहाँ जो यूपीएससी का सिलेक्शन है, यूपीएससी नहीं, हमारे देश में जो टॉप कोई भी, चाहे वो बारहवीं के बाद हमारा जेईई एडवांस का रिजल्ट हो, चाहे हमारा आईएमएस में एडमिशन के लिए नीट का रिजल्ट हो, इनका जो सिलेक्शन परसेंट है वो वन परसेंट भी नहीं है। डेटा के अकॉर्डिंग देखा जाए तो वन परसेंट भी नहीं है, क्योंकि हमारे देश में कॉलेजेस नहीं है। यूपीएससी में आती ही है सीट 600, 800, 900, 1000, बहुत फॉर्म भरे जा रहे हैं लाखों में, 12-15 लाख।
तो कहां से परसेंट भाई, जब, जब वो चीजें अवेलेबल ही नहीं है, जब इतनी रेयर हो जा रही है, तो सिलेक्शन परसेंट तो अपने ऑटोमेटिकली कम हो जाएगा, ठीक है। अच्छा आगे पॉइंट क्या है, ओके अब बात आता है कि सर ठीक है आपने इतनी सारी चीजें बताई, आप ये बताओ कि आप एक एज अ स्टूडेंट किस टाइप के कोर्स अडॉप्ट करना चाहोगे, ऑप्ट करना चाहोगे इन दिनों। मैं आपको हमेशा बोलता हूं कि मैं एक इंजीनियर बनना चाहता था, मैं नहीं बना, उसके कई सारे फैक्टर हो सकते हैं, लेकिन अगर मैं सीधा सा बोलूं कि क्यों नहीं बन पाया तो इसका आंसर मैं किसी दूसरे वीडियो में दूंगा, ठीक है, क्योंकि मुझे लग रहा है ना उसे एक्सप्लेन करना बहुत जरूरी है, क्योंकि आप फिर उसे ब्लाइंडली बिलीव कर लोगे। सो प्लीज अभी मैं एज ए स्टूडेंट आपकी तरह मैं बारहवीं से निकलता और मेरे पास ऑप्शंस बहुत सारे होते तो मैं कहां जाना चाहता, तो मुझे अच्छे से पता है कि जो डेवलपिंग इंडिया है, मींस हमारा जो अभी विकासशील देश है भारत, वो एग्रीकल्चर में अभी और आगे जाएगा। एग्रीकल्चर मतलब वही नहीं जो आ, किसानी टाइप का खेत में कूद गए, एडवांस टेक्नोलॉजी से लैस एग्रीकल्चर। आपको पता होना चाहिए कि बहुत सारे जगहों पे ड्रोन से यूरिया एंड डाई का छिड़काव किया जा रहा है, ड्रोन से कीटनाशक छिड़काव किए जा रहे हैं। तो जो टेक्निकल एग्रीकल्चर बिजनेस है, जो एक एग्रीकल्चर फार्म हाउस है, उसका डेवलपमेंट भी बहुत होगा। तो जो टेक्नोलॉजी वाला एग्रीकल्चर का फॉर्मेट है उसमें अभी बहुत स्कोप आना बाकी है, यहां तक कि इसमें साइंटिस्ट तक के बहुत स्कोप्स बनेंगे। सो फाइनली सबसे टॉप पे मैंने लिखा है एग्री, और एग्री से रिलेटेड सब लाइक एग्री बिजनेस, एग्रीकल्चर, ये सब जो है एग्री डेवलपमेंट, ये पूरे के पूरे कोर्सेज आप रिसर्च करो और इन इस टाइप के कोर्सेज में Admission लेने की कोशिश करो। IT ये हमेशा से फेमस रहा है, IT सेक्टर हमेशा जीवंत रहेगा, ये समझ लेना कि अभी मैं एआई की बात नहीं कर रहा हूं, ध्यान देना मैं चैट जीपीटी और एआई की बात नहीं कर रहा हूं, क्योंकि एआई की टॉपिक अगर बात करूंगा तो ये सब चीजें अपने आप ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाएंगी, लेकिन उसमें भी एग्री बिजनेस को एआई नहीं डिफेंड कर सकता है, ध्यान देना। इसीलिए मैंने लगभग एआई के बावजूद जो कोर्सेज लिखे हैं वो चलेंगे, एआई के बावजूद ही चलेंगे जनरली, ठीक है। जैसे डाटा, अगर मैं डेटा एनालिसिस लिखता तब एआई उसको क्या करता, उसको ओवरटेक कर जाता, लेकिन यहां मैंने डेटा हैंडलिंग एंड डेटा एनालिसिस नहीं लिखा है। मैंने क्या लिखा, एग्री से related courses, information technology, IT से रिलेटेड कोर्सेज, इकोनॉमिक्स। दिमाग में बैठा लो कि हमारा देश लगभग आने वाले समय प्राइवेटाइजेशन की तरफ फुल्ली कन्वर्ट हो जाएगा, चाहे हमारा ट्रांसपोर्ट हो, चाहे हमारा डिफेंस छोड़ के, मुझे ऐसा लगता है कि डिफेंस में अगर कुछ परसेंट तक होना होगा गवर्नमेंट तो करेगी, लेकिन जनरली मैं जहां तक समझता हूं कि डिफेंस छोड़ के बाकी लगभग चीजों में देखोगे प्राइवेटाइजेशन हो ही जाएगा, हो जाएगा, ठीक है, चाहे रेलवे हो चाहे हमारा कोई भी सेक्टर हो, लगभग वो क्या हो प्राइवेटाइज हो जाएगा। तो गवर्नमेंट ऐसे में गवर्नमेंट जब ऑफर करेगी ही नहीं अब जब गवर्नमेंट जॉब ऑफर ही नहीं करेगी तो जाहिर सी बात है कि किसका ज्यादा आगे निकल के आना होगा, वो है कॉर्पोरेट सेक्टर का, जिनके पास पैसा है, जनरली जिसकी बातें न्यूज में होती रहती हैं, बड़ी बड़ी मल्टीनेशनल कंपनीज और इंडिया की जो नेशनल कंपनीज हैं जो टॉप लेवल की हैं, जैसे कि रिलायंस इंडस्ट्री, जैसे टाटा, बिरला, अडानी, और भी जो हमारे यहाँ बहुत टॉप लिस्टेड बिलियनियर्स, मिलीनियर्स जो लोग हैं, उनकी जो कंपनियां हैं वो अपना एक कॉमर्शलाइज सेक्टर डेवलप करेंगे इंडिया में, और उनके यहाँ आप जॉब करने जाओगे तो इकोनॉमिक्स का जो डिमांड है वो बढ़ता जाएगा, क्योंकि उनको मैनेजिंग डायरेक्टर चाहिए, उनको प्रोडक्ट सेलिंग के बारे में जानना है, उनको पूरा कंपनी संभालने के लिए एक कॉमर्स का बच्चा चाहिए। तो इकोनॉमिक्स एक बेस्ट सेक्शन होने वाला है। लॉ, आप सोच रहे हो कि सर इन सब चीजों में लॉ कैसे आ गया, ठीक है, आप सोच रहे होगे कि इन सब में लॉ कैसे आ गया। लॉ देखो, दिमाग में बैठा लो मेरे दोस्तों कि लॉ जो है ना वो इस प्राइवेट कंपनी से भी रिलेटेड है, ठीक है, एक मिनट, लॉ जो है इन प्राइवेट कंपनी से भी रिलेटेड, पता है कैसे? जनरली अब ये लोग अपने यहाँ कंपनी के टर्म एंड कंडीशन देखते होंगे, तो ये लोग अपने यहाँ as a advisory and rules बनाने के लिए लॉ के लोगों को क्या करते हैं, हायर करते हैं। आपको पता होना चाहिए कि आजकल लॉ के कॉलेजेस में क्या होता है, प्लेसमेंट होता है। कौन करता है? प्राइवेट कंपनियां करती हैं, वो भी बहुत हाई पैकेज पे, thirty, thirty five, fifty lakh annual pay package यहां पे मिलता है लॉ के सेक्टर में। उसके बाद हमारे इंडिया में लॉ जो है, जैसा मैंने डिफेंस बोला ना, उसी तरीके से जो हमारा जुडिशरी है इसको भी प्राइवेट नहीं किया जा सकता है। आपको पता ही होगा भाई, सुप्रीम कोर्ट थोड़ी बिकेगा, हाई कोर्ट थोड़ी बिकेगा। तो ये जो है वो बात अलग है कि ये हो सकता है किसी के लिए।